ओके तो मार्केट ओपन हो चुका है, यहाँ पे अपना जो लेवल है वो मैच हो चुका है। और कल की तरफ का ट्रेड हम लोग बाय करने वाले with one thousand sixty five quantity and three fifty का भी प्राइस चल रहा है। सो ऑर्डर तो हम लोग ने यहाँ पे प्लेस कर दिया है और तीन चार रुपये का ही फ़र्क है, तो ईजिली यहाँ पे हिट तो हो जाना चाहिए। और थोड़ा सा मैं इस अकाउंट के अंदर लेट हो चुका हूँ, कॉर्पोरेट वाले अकाउंट के अंदर तो अपना लग चुका है, बट यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा जो है वो ऑर्डर लगाने में लेट हो गए, जिसकी वजह से यहाँ पे पंद्रह रुपये का जो प्राइस है वो मिस हो गया। मतलब थ्री थर्टी फाइव के अराउंड बाय करने का था, बट थ्री फिफ्टी का प्राइस पहुँच चुका है। सो ओके, तो यहाँ पे अपना जो ट्रेड है वो एग्जीक्यूट हो चुका है एंड बाय करते हैं यहाँ पे थोड़ा बहुत जो कॉस्ट टू कॉस्ट के अराउंड प्रॉफिट है वो स्टार्ट हो चुका है। सो मार्केट की बात करें तो कल के दिन मार्केट में एक अपने को मोमेंटम देखने के लिए मिला। पूरा दिन मार्केट साइडवेज था, ढाई बजे तक मार्केट जो था वो एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा था, बट उसके बाद का जो मोमेंटम आया वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मार्केट के अंदर मोमेंटम मिला। मैं मोमेंटम तो कैप्चर नहीं कर पाया, मैंने मॉर्निंग में कॉल साइड का ट्रेड बाय किया था जहाँ पे प्रॉफिट तो कुछ खास हुआ नहीं, मैंने कॉस्ट टू कॉस्ट के अराउंड एग्जिट किया, बट उसके बाद ढाई बजे के अराउंड मार्केट में मोमेंटम शुरू हुआ एंड तब तक तो मैंने ट्रेड को भी एग्जिट कर लिया था। सो ढाई बजे से लेके ऑलमोस्ट तीन बजे तक मार्केट में एक अच्छा खासा मोमेंटम मिला एंड फुल एक ग्रीन कैंडल जो थी वो मार्केट में बनती चली गई, बट वो मोमेंटम मैंने मिस कर दिया, मैंने वहाँ पे कोई भी ट्रेड वगैरह बाय किया नहीं। एंड मार्केट बहुत टाइम से जो था वो एक साइडवेज जोन के अंदर ट्रेड कर रहा था एंड सभी लोगों का वेट था कि मार्केट एक जो मोमेंटम है वो शुरू करे एंड कल के दिन मोमेंटम मिला। बट जो मेन प्रॉब्लम है कि मार्केट के अंदर मोमेंटम मिला, बट मार्केट की जो ओपनिंग है वो वहीं पे आ गई जहाँ पे मार्केट कल था, मार्केट वहीं पे वापस आ चुका है। सो जिसकी वजह से एक साइडवेज जोन के अंदर मार्केट वापस से जो वो स्टक हो चुका है और ढाई सौ या तीन सौ पॉइंट के around market gap down open हुआ एंड वापस से उसी जोन के अंदर आ चुका है। सो मॉर्निंग में थोड़ा बहुत लग रहा था कि साइडवेज मोमेंटम करेगा, बट अपना लेवल मैच हुआ एंड बाय करते हैं यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड का तो प्रॉफिट दिखा रहा है। सो मोमेंटम थोड़ा बहुत तो यहाँ पे मिल रहा है, बट साइडवेज जोन है तो अपने को केयरफुल रह के यहाँ पे ट्रेड करना पड़ेगा। सो अभी के लिए मैं इस ट्रेड को होल्ड करूँगा एंड मेरी कोशिश यही रहेगी कि मार्केट के अंदर जितना फास्ट मोमेंटम मिलता है हम लोग बुक करने की कोशिश करेंगे। एंड कल मोमेंटम मिला है तो आज भी मोमेंटम आने की प्रोबेबिलिटी तो है, बट आज एक्सपायरी है तो अपने को केयरफुल रह के ट्रेड करना पड़ेगा। प्लस मार्केट एक साइडवेज जोन के अंदर है, सो अगर आज मार्केट साइडवेज हो गया तो शायद अपने को प्रॉफिट ना मिले, तो मैं कोशिश करूँगा जितना हो सके फास्ट प्रॉफिट बुक करने की। एंड बड़ा मोमेंटम का हम लोग होप तो रखेंगे कि मार्केट के अंदर बड़ा मोमेंटम आ जाए एंड एक वापस से जो पहले के देश थे जहाँ पे मार्केट एक बड़ा मोमेंटम करता था, जो ऑप्शन के प्राइस थे वो बहुत फास्ट इंक्रीज हो रहे थे, वैसा अगर मोमेंटम मिलता है तो, तो आज मज़ा ही आ जाएगा। कल मोमेंटम आया था बट वो भी डेढ़ सौ पॉइंट के अराउंड ऑप्शन का प्राइस इंक्रीज हुआ था, ज़्यादा नहीं था बट स्टिल कुछ ना कुछ शुरू हुआ मोमेंटम। तो होप आप आने वाले देश के अंदर मार्केट मोमेंटम करे। सो let's see अब इस ट्रेड के अंदर कितना मोमेंटम आता है। अभी के लिए हम लोग इस ट्रेड को होल्ड करने वाले हैं। प्रॉफिट ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड चल रहा था, अभी ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड लॉस चल रहा है। सो, मेरा प्लान यही है कि इस ट्रेड को होल्ड करना है, हम लोग एग्जिट वगैरह आज नहीं करने वाले।
थोड़ा सा लग रहा है कि टारगेट आ सकता है, प्लस मार्केट की मोमेंटम के हिसाब से भी ये अच्छा लग रहा है कि प्रॉफिटेबल हो सकता है आज का दिन। सो इसीलिए मैं इस ट्रेड को होल्ड कर रहा हूँ। आज कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट ना करना पड़े उतनी मेरी कोशिश रहेगी। जैसे हम लोग कल की बात करें, कल नाइन थाउजेंड का प्रॉफिट, मतलब वही कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट किया। मंडे के दिन भी सेम मार्केट था, साइडवेज टाइप ऑफ मोमेंटम कर रहा था, वहाँ पे भी हम लोग ने टू थाउजेंड रुपीज़ के around cost to cost exit किया था। और फ्राइडे के दिन मार्केट साइडवेज था, मैंने कोई भी ट्रेड वगैरह बाय किया नहीं, नो ट्रेड था। सो लास्ट अपने को जो था वो अगस्त को मोमेंटम मिला था, उसके बाद मार्केट के अंदर कुछ खास यहाँ पे मोमेंटम मिला नहीं है। लगातार अगर हम लोग देखें तो तीन चार ट्रेडिंग सेशंस के अंदर पूरा मार्केट साइडवेज है, या तो हम लोग कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट कर रहे हैं या तो मैंने ट्रेड बाय नहीं किया। तो इस तरीके के डेज चल रहे हैं एंड मैं वेट कर रहा हूँ कि कोई बड़ा मोमेंटम मिले जिससे हम लोग एक मार्केट के अंदर प्रॉफिट कर पाए। और अगर अपना प्रॉफिट नहीं भी होता और मार्केट मोमेंटम करता है, जैसे मार्केट में कल मोमेंटम आया, कल मैंने प्रॉफिट नाइन थाउजेंड का हुआ था, बट मार्केट के अंदर जो एंड में मोमेंटम आया उससे एक होप अपने पास जो है वो आ जाती है कि अब आने वाले डेज़ के अंदर वापस से मोमेंटम डेज़ आ सकते हैं एंड शायद मार्केट जो है वो वापस से एक अच्छा खासा मोमेंटम जो डेज़ थे वहाँ पे आ सकता है। सो वो एक प्रोबेबिलिटी जो होती है वो खुल जाती है जब मार्केट के अंदर मोमेंटम आता है। बट अगर मोमेंटम ही नहीं आएगा, भले मेरा प्रॉफिट हो या लॉस हो, अगर मेरा कल लॉस भी हो जाता है बट मार्केट अगर मोमेंटम कर रहा है तो उसमें अपने पास एक आने वाले डेज़ के अंदर जो है वो होप बची रहती है कि मार्केट मोमेंटम कर सकता है। सो वो चीज़ अपने लिए है। अभी ट्वेंटी थाउजेंड का प्रॉफिट चल रहा था, अभी यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड लॉस जो है वो पहुँच चुका है। सो ट्रेड तो थोड़ा अपने अगेंस्ट जा रहा है, लग रहा है कि शायद मार्केट डाउन साइड का मोमेंटम करे, बट मोमेंटम इंपॉर्टेंट है। मैं चाहता हूँ कि आज मार्केट कोई भी मोमेंटम करे, अपसाइड का मोमेंटम करे, डाउन साइड का मोमेंटम करे, एक मोमेंटम आना ज़रूरी है। Because अगर मार्केट के अंदर मोमेंटम नहीं आएगा तो स्लोली स्लोली करके बैंक निफ्टी का भी जो वो हाल है, वो क्रिप्टो करेंसी का जो हाल हो गया वैसा हो जाएगा। सो वो चीज़ से थोड़ा सा बचना है अपने को एंड कोशिश करो कि जब मार्केट साइडवेज हो तो जितना हो सके कम ट्रेड करो, बट अब साइडवेज के डेज बहुत हो गए, तो I hope आज मार्केट के अंदर मोमेंटम आ जाए। ओके, तो यहाँ पे अपना जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज होकर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड पहुँच चुका है एंड फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का लॉस चल रहा था, वहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाता बट स्टॉप लॉस हिट हुआ नहीं एंड मार्केट के अंदर मोमेंटम आ चुका है एंड यहाँ पे अपना प्रॉफिट भी सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड पहुँच चुका है। सो एक मोमेंटम आज मार्केट में लग रहा है कि आज आ सकता है। सो कल मोमेंटम हुआ, हम लोगों ने भले ही ट्रेड नहीं किया बट मार्केट में एक डोर ओपन हो गया अपने लिए एंड आज भी मार्केट उसी डोर के थ्रू कंटिन्यू कर रहा है एंड मोमेंटम शो कर रहा है। सो एटी थाउजेंड का प्रॉफिट पहुँच चुका है। अब फास्ट मोमेंटम है तो फास्ट मोमेंटम के हिसाब से जो मेरा रूल है अगर उसको देखें तो प्रॉफिट बुक कर देना चाहिए, बट थोड़ा सा मैं सोच रहा हूँ कि इस ट्रेड को होल्ड करूँ।
एंड कोशिश करूँ कि मार्केट के अंदर जितना हो सकता है ज़्यादा मोमेंटम हम लोग कैप्चर करने की कोशिश करें। बट जैसा मैंने आपको बताया कि मार्केट गैप डाउन ओपन हो उसके बाद एक साइडवेज जोन के अंदर है। भले ही अगर मार्केट कितना भी बायर्स जो है वो स्ट्रॉन्ग हो जाए, बट अगर मार्केट का जो जोन है वो साइडवेज है तो उसके अंदर कुछ भी जो है वो काम नहीं होने वाला। आ, कल के जो बायर्स हैं जिन्होंने कल मार्केट को ऊपर लेके गए वो आज भी कोशिश कर रहे हैं कि मार्केट को ऊपर लेके जाए, बट थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है कि आज मार्केट उस जोन से बाहर निकले, because कल तो एक्सपायरी, कल तो मार्केट निकल गया बट आज एक्सपायरी का दिन है एंड उस जोन के अंदर वापस से मार्केट ट्रेड कर रहा है। सो वहाँ से ब्रेक करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, बट अपने को कोई टेंशन है नहीं। अगर यहाँ पे प्रॉफिट डिक्रीज होगा तो मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे जो है वो मिनिमम थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड हम लोग प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करेंगे। एंड मार्केट के ऊपर सारी चीज़ें डिपेंड करती है। प्रॉफिट ऑलमोस्ट अपना एक लाख रुपए के अराउंड पहुँच चुका था, सो हंड्रेड पॉइंट्स का प्रॉफिट आया है। एंड बहुत टाइम से प्रॉफिट दिखा ही नहीं है, मतलब मार्केट के अंदर पूरा साइडवेज जोन था, लगातार चार ट्रेडिंग सेशंस हो गए, मार्केट पूरा साइडवेज टाइप ऑफ मोमेंटम कर रहा था। एंड uh, कुछ दिन अगर प्रॉफिट हो भी रहा है तो कॉस्ट टू कॉस्ट के हम लॉस बुक कर रहे हैं, प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, बट मोमेंटम आना ज़रूरी है। सो मार्केट के अंदर मोमेंटम जो अभी स्टार्ट हुआ है एंड I hope ये मोमेंटम अब ख़त्म ना हो जाए, लंबे समय तक चले। कल जब मार्केट क्लोज हुआ था तब मैं खुश था कि मार्केट अब वापस से एक नए मोमेंटम की ओर बढ़ रहा है, बट जो गैप डाउन ओपन हुआ उसकी वजह से पूरा जो होप था वो मार्केट ने तोड़ दिया था। बट अपना लेवल मैच हुआ, हम लोगों ने ट्रेड को बाय किया एंड सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड यहाँ पे प्रॉफिट जो है वो पहुँच चुका है। सो let's see market के अंदर किस तरीके से मोमेंटम आता है। हम लोग कोशिश करेंगे जितना हो सके पूरा जो मोमेंटम करता है उसका मिनिमम सेवेंटी परसेंटेज जो मूव है वो कैप्चर करने की कोशिश करेंगे, बट सारी चीज़ें मार्केट के ऊपर डिपेंड करती है। जो मैंने आपको बताया कि साइडवेज जोन है प्लस एक्सपायरी का दिन है, सो थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर जाने का मोमेंटम डिफिकल्ट है because market कल भी जो अपसाइड का मोमेंटम कर चुका है। मार्केट को ऊपर लेके जाना सेम लेवल के अराउंड जहाँ पे मार्केट कल क्लोज हुआ था थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा, बट let's see अब किस तरीके से मार्केट के अंदर मोमेंटम आता है। प्रॉफिट यहाँ पे डिक्रीज होकर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड जो है वो पहुँच चुका है, बट मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। सो प्रॉफिट तो भले आधा हो चुका है, बट हम लोग कोशिश करेंगे कि जितना हो सके प्रॉफिट को भी सेफ रह के हम लोग ट्रेड करेंगे। ऐसा नहीं करेंगे कि पूरा होल्ड करने के चक्कर में प्रॉफिट चला गया, जितना हो सके सेफ रह के हम लोग ट्रेड करेंगे। एंड ग्यारह बजे का टाइम हो रहा है, सो let's see market किस तरीके से मोमेंटम करता है। ओके, तो यहाँ मार्केट जो वो क्लोज हो चुका है एंड आज का डे अपना डन हो चुका है। चार बजे का यहाँ पे टाइम हो रहा है। सो बैंक निफ्टी के अंदर आज के दिन मोमेंटम मिला, बट थोड़ा बहुत ही मोमेंटम था स्टार्टिंग में। दस बजे से लेके ग्यारह बजे तक मोमेंटम आया, उसके बाद पूरे दिन मार्केट जो था वो साइडवेज था। सो अगर हम लोग मार्केट को चेक करें तो कल के दिन मार्केट के अंदर थोड़ा बहुत मोमेंटम आया, बट उसके पहले अगर हम लोग टाइम देखें तो पूरे दिन मार्केट साइडवेज रहता था एंड कुछ खास मोमेंटम था नहीं, बट ढाई बजे से लेके यहाँ पे तीन बजे तक मोमेंटम आया। सो कल का एक मोमेंटम था जहाँ से ऑप्शन बायर को एक होप मिली कि वापस से मार्केट मोमेंटम करेगा, बट जो गैप डाउन मार्केट ओपन हुआ ऑलमोस्ट यहाँ पे 300 पॉइंट के around gap down market open हो गया। एंड गैप डाउन ओपन होने के बाद लग ही रहा था कि अब वापस से उसी जोन के अंदर मार्केट ट्रेड कर रहा है, बट लेवल मैच हुआ तो मैंने थोड़ी देर वेट किया। उसके बाद जैसे ट्रेड बाय किया हम लोग ने ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड का प्रॉफिट पहुंच गया था। सो, अगर मैं आपको यहाँ पे जूम करके दिखाऊं तो जो अपना लेवल था वो दस बजे के अराउंड मैच हुआ था। मैंने दस बज के दस मिनट के अराउंड ट्रेड को बाय किया था। थोड़ा सा हम लोग ने वेट किया। सो, जैसे ट्रेड बाय किया गया ग्यारह बजे तक मोमेंटम आया, उसके बाद पूरा मार्केट जो था वो साइडवेज था। अचानक प्रॉफिट इंक्रीज हुआ, एक लाख का प्रॉफिट पचास हज़ार के अराउंड पहुंच गया था। सो, जैसे ही डिक्रीज हुआ मैंने यहाँ पे डिसाइड किया कि इसी ट्रेड को हम लोग सेफली एग्जिट करेंगे, because expiry का दिन था, प्लस उसी जोन के अंदर मार्केट ट्रेड कर रहा है। मैंने सेफली एग्जिट किया। उसके बाद पूरे दिन मार्केट अगर हम लोग चेक करें तो साइडवेज हो गया था। मैंने मॉर्निंग में यहाँ पे दिखाई दिया था Whatsapp चैनल के ऊपर कि मार्केट आज साइडवेज हो सकता है, उसी जोन के अंदर मार्केट जो है वो आ चुका है। सो, जैसा मैंने आपको बताया था कि साइडवेज जोन को मार्केट ने कल ब्रेक किया, बट वापस से मार्केट उसी जोन के अंदर आ चुका है। एक्सपायरी का दिन है तो मार्केट में एक साइडवेज मोमेंटम या फिर एक volatility type of momentum market के अंदर मिल सकता है। सो सेफ रह के मैंने ट्रेड करने को बताया था एंड वही हुआ मार्केट। एंड ये अपना Whatsapp चैनल है, सो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा जहाँ से आप लोग जाके चेक कर सकते हो। सो मार्केट की अगर हम लोग बात करें तो वही था, मार्केट पूरा फिर साइडवेज हो गया एंड थोड़ी सी मेरी मिस्टेक हो गई। अगर मैं सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड प्रॉफिट बुक कर लेता तो ठीक रहता, बट कोई दिक्कत नहीं है। ये तो अपना नॉर्मल अकाउंट है। सो नॉर्मल अकाउंट के अंदर हम लोग ने फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट बुक किया है। ये वाला कॉल ऑप्शन बाय किया था, सो फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का हम लोग ने प्रॉफिट बुक किया। कॉर्पोरेट के अंदर ठीक ठाक प्रॉफिट बन चुका है एंड कुछ ना प्रॉफिट होने से अच्छा कुछ प्रॉफिट हो जाए वही बेहतर है। एंड उसके बाद मैंने कोई भी ट्रेड वगैरह बाय किया नहीं, because अगर मैं एक बार ट्रेड कर लेता हूँ उसके बाद जो है वो बार बार ट्रेड करने की मेरी हैबिट है नहीं। रूल्स फॉलो करो, डिसिप्लिन फॉलो करो, मोमेंटम मिस हो जाए तो भले मिस हो जाए, बट रूल्स एंड डिसिप्लिन आपको लंबे समय तक मार्केट के अंदर हेल्प करेंगे। एंड इस प्रॉफिट का वेरीफाई लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप लोग जाकर इस प्रॉफिट को वेरीफाई कर सकते हो। डे अपना डन हो चुका है। एक्सपायरी वाले दिन हम लोग ने फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का।